साथियों, आज का विश्व सामोहिक नेत्रुत्व की तरफ बहुत आशा से देख रहा है, चाहे वो G7 हो, G77 हो, या फिर UNGA हो, इस माहोल में G20 के प्रसिडेंट के तौर पर भारत की भूमी का बहुत एहम है, भारत एक और विक्षित देशों से गनिस्त रिष्टे रखता है, और साथ ही विकास सिल देशों के द्रश्टिकोंड को भी अच्छी तरह से समझता है, उनकी अभिवक्ति करता है, इसी आधार पर हम अपनी G20 अज्जिक्सागी रुपरे खाएं, ग्लोबल साउथ के उन सभी मित्रों के साथ मिल कर बढाएंगे, जो विकास के पत पर दसकों से भारत के सहयात्री रहे हैं, हमारा प्रयांस रहेगा कि विश्व में कोई भी विश्व में कोई भी फरस्ट वर्ल या थर्ड वर्ल न हो, बलकि केवल, केवल वन वर्ल हो, भारत पूरे विश्व को एक कॉमन अबजेक्टिव के लिए, एक बहतर भविश्व के लिए, साथ लाने के विजन पर काम कर रहा है, भारत ने वन सन, वन वर्ल, वन ग्रीड के मंत्र के साथ विश्व में लिन्योबल एनर्जी रिवालुशन का अहवान किया है, भारत ने वन अर्थ, वन हेल्थ, इस मंत्र के साथ ग्लोबल हेल्थ को मजबूत करने का अभ्यान चलाया है, और अब G20 में भी हमारा मंत्र है, वन अर्थ, वन फैमिली, वन फ्यूचर, भारत के यही विचार, यही समस्कार, विश्व कल्यान का मार्ग प्रसस्त करते हैं,